दोस्तों नई रेशीपी लेके आया हूँ वेजीटेबिल स्टॉक यह वेजीटेबिल स्टॉक है ज़्यादातर सूप में यूज किया जाता है यह सूप को बॉडी और टेक्स्टर देता है इस पे धे सारी विबिन प्रकार की सब्जियां काट कर उबले जाती है जब तक उबालते हैं जब तक यह अपनी जो सब्जियां हैं दे रिलीज देर फ्लेवर्स आप वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब परें चैनल का नाम है हेल्दी फिस्टिंग सबसे पहले मैंने एक बड़ा पैन लिया इस पैन के अंदर 700 ml पानी डाला और उसको गरम होने के लिए रख दिया जैसे पानी गरम होगा इसमें मने एक कप चौप करेवे आलू डाले चौप करेवी गाजर चौप करेवे मश्रूम चौप करेवी लौकी ये सब एक एक कप लेना हमने इंग्रिडियंट्स फूल गोबी एक कप शिमला हरी मिर्च एक कप प्याज एक कप बीन्स एक कप पत्ता गोबी एक कप स्वीट कौन आधा कप मटर हरी आधा कप ट्रमाटर इसके मैंने बीज निकाल दिये हैं आधा कप अब इसमें मैंने फिर से 700 ml पानी मिलाया और इसको लिट से ढखकर रख देंगे मध्यमाच पर मीडियम फिलेम पर इसको हमने ठीक घड़ी देखकर अब से 15 मिनिट के लिए उबालना हैं जैसी हम ढकन ढकेंगे उससे हमने टाइम काउंट करना है और 15 मिनिट उबालना है 15 मिनिट के बाद ये सिती होगी ये उबल के तयार अब हम गैस को स्विच आफ कर देंगे अब इस कॉंटेंड को हम 15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे जिससे की जितने ही वेजिटेबिल है अपना फ्लेवर छोड़ दें अब ठीक 15 मिनिट बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तो अब हम इसमें से ये सब्जा निकाल लेंगे ये हमारा वेजिटेबिल स्टॉक तयार हो गया है इसको मैं अब छान लेता हूँ और एदर्म ट्रांस्परेंट हमारे पास पानी बचेगा जो की किसी भी तरह के सूप जैसे वेजिटेबिल टॉटिला सूप बारले वेजिटेबिल सूप बीट रूट सूप इन सम्में यूश किया जा सकता है किसी इपरकार का सूप आप बनाएंगे उसमें इसको वेजिटेबि स्टॉक को यूज किये मेरा अगला वीडियो देखना मत भूलिएगा उसमें मैंने बीट रूट सूप बनाया है यह वेजिटेबि स्टॉक तयार हो गया है अब इसकी सेलफ लाइफ तीन से चार दिन है आप जो उमर जी इसका की दिये आप अकर कोई सबजी बनाते हैं उसमें भी डा सकते हैं दाल बनाते हैं उसमें भी डा सकते हैं भोट ज़्यादा फायदे- ê 고 मैंत जीए आपको वीडियो कैसे लगी मेरे चैनल हेल्दी फिस्टिंग सब्सक्राइब परना ना भूले उपर बॉक्स दिखाई दे रहे हैं यह मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट है किसी को भी क्लिक कीजिए और ज्याद़ वीडियो देखने के लिए थैंक यू फॉर वाचिंग